स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Aditya motoride में और आज हम बात करेंगे तेरह upcoming bikes के बारे में जो ये साल 2024 में भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। इन बाइक्स की प्राइसिंग, इनका लुक्स और इनके सारे फीचर्स आपको इस वीडियो में एंड तक पता लग जाएंगे, इसलिए आप वीडियो को एंड तक देखिए। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है Honda C B one fifty R. ये जो बाइक है ये आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। नेकेड स्ट्रीट फाइटर के अंदर ये बाइक आती है जिसकी प्राइसिंग रहेगी एक लाख साठ हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलता है, एलईडी इंडिकेटर्स मिलेंगे और एलईडी टेल लाइट आपको इस बाइक में ऑफर करवा दी जाएगी। बात करते हैं इसके इंजन की, तो इसमें आपको मिलेगा 149 सीसी का लिक्विड कूल्ड इंजन जिसमें आपको 20 बीएचपी की पावर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, डुअल चैनल एबीएस मिलेगा, डुअल डिस्क ब्रेक मिलेंगे। ये सारे फीचर्स आपको इस बाइक में मिल जाने वाले हैं। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो अप्रैल 2024 में ये बाइक भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर टू पर आती है Honda C B one twenty five R. C B one twenty five R एक एक सौ पच्चीस सीसी की बाइक है जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आएगी। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही बढ़िया है। एक लाख रुपए इस बाइक की कीमत रहेगी। इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, बल्ब इंडिकेटर्स मिलेंगे और एलईडी टेल लाइट आपको इस बाइक में मिल जाएगी। इसके इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder oil cooled engine जिसमें आपको 14.7 बीएचपी की पावर और 11.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। डुअल चैनल एबीएस आपको इस बाइक में मिलेगा, ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिल जाएंगे। हालांकि हो सकता है कॉस्ट कटिंग करने के लिए यहाँ पर आपको सिंगल चैनल एबीएस मिले। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो अप्रैल 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर थ्री पर आती है कीवे R K F one twenty five. ये भी एक नेकेड स्ट्रीट फाइटर बाइक है जिसकी प्राइसिंग रहेगी एक लाख रुपए। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पर इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलेगा, एलईडी इंडिकेटर्स मिलेंगे और आपको एलईडी टेल लाइट इस बाइक में मिल जाएगी। इसके इंजन की बात करें तो आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फाइव सीसी का single cylinder liquid cooled engine जिसमें आपको पंद्रह बीएचपी की पावर और तेरह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। सिंगल चैनल एबीएस और डुअल डिस्क ब्रेक के साथ आपको ये वाली बाइक मिलने वाली है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो अप्रैल 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फोर पर आती है यामाहा फेजर 150। फेजर 150 एक डेढ़ सौ सीसी की कम दाम की बाइक है जिसकी प्राइसिंग रहेगी एक लाख रुपए। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो सिंपल ही है, लेकिन फिर भी सिंपल लुक्स में भी ये बाइक देखने में बहुत ही बढ़िया लगती है। इसमें आपको हेलोजन हेडलैम्प मिलेगा, बल्ब इंडिकेटर्स मिलेंगे और पीछे आपको बल्ब टेल लाइट मिल जाने वाली है। बात करते हैं इसके इंजन की, तो इसमें आपको मिलेगा 149 सीसी का single cylinder air cooled engine जिसमें आपको तेरह बीएचपी की पावर और ग्यारह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिलने वाले हैं। बाइक में आपको एनालॉग और डिजिटल का मीटर मिलेगा, सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको डुअल शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। यामाहा की यूबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी मिलेगी, फ्रंट में आपको डिस्क मिलेगा और पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिल जाएगा। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो ये बाइक अप्रैल 2024 में भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फाइव पर आती है Honda C L two fifty. C L two fifty एक स्क्रैम्बलर बाइक है जिसकी कीमत रहेगी एक लाख साठ हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही बढ़िया है, देखने में बाइक बहुत शानदार लगती है। अगर आपको लॉन्ग टूर करना है और अगर आप एक अच्छी बाइक का वेट कर रहे हो तो आप इस बाइक के लिए थोड़ा सा वेट कर सकते हो। बाइक के यहाँ पर इलेक्ट्रिकल्स की बात करूँ, सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, बल्ब इंडिकेटर्स यहाँ पर आपको दिए जाएंगे और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिल जाएगी। इसके इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा टू फोर्टी नाइन सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको ट्वेंटी एट बी एच पी की पावर और ट्वेंटी न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको डिजिटल मीटर मिलेगा, सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे, पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा और जो फीचर्स हैं वो भी यहाँ पर आपको ठीक ठाक मिल जाएंगे। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक यहाँ पर भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो अप्रैल 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर सिक्स पर आती है Yamaha X S R one twenty five. X S R one twenty five यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आने वाली है, बहुत शानदार दिखने वाली बाइक है जिसकी कीमत रहेगी एक लाख रुपए। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही प्यारा है, रेट्रो टाइप डिज़ाइन इस बाइक को दिया गया है। इसके इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो यहाँ पर आपको एलईडी इंडिकेटर्स दिए जाएंगे, एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी और जो ओवरऑल बाइक का लुक्स एंड डिज़ाइन है, जो सिटिंग पोस्चर है वो भी यहाँ पर आपको अपराइट मिल जाता है। इसके इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलता है वन ट्वेंटी फोर सीसी का oil cooled single cylinder engine, जिसमें आपको पंद्रह बी एच पी की पावर और चौदह पॉइंट फाइव न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और यहाँ पर नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिलने वाले हैं। बाइक में आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, अपराइट हैंडल बार मिलेगा, dual disc with single channel ABS में आपको ये बाइक मिलेगी। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलने वाला है। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो मिड ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है Yamaha X S R one fifty five. ये जो बाइक है इसको भारतीय बाजार में काफ़ी लोग पसंद करते हैं और बहुत टाइम से लोग इस बाइक का वेट कर रहे हैं। एक लाख साठ हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी। जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही प्यारा है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो यहाँ पर आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, एलईडी इंडिकेटर्स मिलेंगे और एलईडी टेल लाइट आपको ऑफर करवा दी जाएगी। इसके इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलता है वन फिफ्टी फाइव सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको नाइनटीन पॉइंट थ्री बी एच पी की पावर और फोर्टीन पॉइंट सेवन न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और यहाँ पर जो नंबर ऑफ गियर्स हैं वो आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको डिजिटल मीटर दिया जाएगा, अपराइट हैंडल बार मिलेगा, dual disc with single channel ABS में आपको ये बाइक मिलेगी। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी तो मिड 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर एट पर आती है हस्कवर्ना स्वार्ट पिलियन 125। इस बाइक की कीमत रहेगी एक लाख रुपए। 125 सीसी सेगमेंट में ये बाइक आने वाली है, जिसका जो लुक्स है वो स्वार्ट पिलियन 250 की तरह ही होने वाला है। बस यहाँ पर जो इंजन चेंजेस हैं और जो थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस हैं वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, यहाँ पर आपको एलईडी इंडिकेटर्स मिलेंगे, एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिल जाने वाली है। इसके इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलता है 124 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 14 bhp की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया जाएगा, सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा, स्पोक व्हील्स के अंदर ये बाइक आएगी, एलॉय व्हील्स नहीं आएंगे इसमें, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन सामने मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो मिड 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर नाइन पर आती है सिनिस 125 टेरेन। ये एक एडवेंचर बाइक है, तो जिसको भी लॉन्ग टूर करना और एक एडवेंचर ट्रिप चाहिए तो उसके लिए ये बाइक बहुत ही बढ़िया रहेगी। एक लाख साठ हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहने वाली है। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही बढ़िया है, इसकी जो कंपैटिबिलिटी है वो बहुत ही अच्छी है, तो लॉन्ग टूर तक आप जो अपना लगेज है वो इसमें आराम से रख के ले जा सकते हो। इसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया मिल जाएंगे। इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलता है वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder oil cooled engine, जिसमें आपको तेरह बी एच पी की पावर और ग्यारह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको ट्रू एडवेंचर वाली फील आने वाली है। स्मॉल डिजिटल डिस्प्ले यहाँ पर आपको दिया जाता है, इन्वर्टेड फोक सस्पेंशन आपको सामने मिलते हैं और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाता है। Dual disc with dual channel ABS में आपको ये बाइक मिलने वाली है। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो मई 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर टेन पर आती है लेक्स मोटो एल एक्स आर 125। ये जो बाइक है ये भी बहुत ज़बरदस्त बाइक है, इसकी कीमत रहेगी एक लाख तीस हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत बढ़िया है और यहाँ पर जो उसके इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो विजिबिलिटी जो फंक्शनिंग है वो भी यहाँ पर आपको बहुत ही शानदार मिल जाने वाली है। इसके इंजन की बात करें तो उसमें आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फाइव सीसी का single cylinder liquid cooled S O H C F I engine, जिसमें आपको तेरह बी एच पी की पावर और ग्यारह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाने वाले हैं। बाइक में आपको dual disc with single channel ABS offer किया जाएगा। एनालॉग और डिजिटल का मीटर यहाँ पर आपको दिया जाएगा। फुली फेड के अंदर ये बाइक आती है तो देखने में बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो मई 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 11 पर आती है सिनिस जी पी एक्स 125। ये जो बाइक है ये यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आएगी। एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये बाइक की कीमत रहेगी। जो बाइक का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही प्यारा है, देखने में बाइक एकदम शानदार लगती है और इसमें जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स के सेटअप में मिलते हैं, तो विजिबिलिटी को लेकर भी कोई भी दिक्कत आपको इस बाइक में फेस नहीं करनी पड़ेगी। इसके इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलता है वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder liquid cooled B S six engine, जिसमें आपको ट्वेल्व बी एच पी की पावर और दस न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, dual disc with single channel ABS में आपको ये बाइक मिलेगी। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो ये बाइक मिड 2024 में भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 12 पर आती है यामाहा M T one twenty five. M T one twenty five का काफ़ी लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। एक लाख रुपए इस बाइक की कीमत रहेगी, जो कि बहुत ही शानदार प्राइसिंग है। जो बाइक का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो एम टी फिफ्टीन से ही सिमिलर है, बस यहाँ पर जो कलर है और जो इंजन है उसमें आपको थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस मिल जाएंगे। बाइक के जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी आपको सेम मिलने वाले हैं। इसके इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder oil cooled engine, जिसमें आपको फोर्टीन बी एच पी की पावर और इलेवन पॉइंट सिक्स न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, डुअल चैनल एबीएस दिया जाएगा, यामाहा की एडवांस टेक्नोलॉजी आपको यहाँ पर मिलेगी, जो बिल्ड क्वालिटी वो भी आपको ज़बरदस्त मिल जाएगी। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। अब अगर बात करें ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो अप्रैल 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 13 पर आती है Zontes Z T one twenty five G one. ये जो बाइक है ये बहुत ही बढ़िया बाइक है। इस बाइक की कीमत रहेगी एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये। नियो रेट्रो के अंदर ये बाइक आती है। इसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं एकदम हैवी से ये बाइक दिखती है। एलईडी हेडलाइट्स आपको यहाँ पर दी जाएगी, एलईडी इंडिकेटर्स ऑफर किए जाएंगे, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट भी दे दी जाएगी। बात कर लेते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में, तो उसमें आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder liquid cool B S six engine, जिसमें आपको तेरह बी एच पी की पावर और ग्यारह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक के और कुछ फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, डुअल चैनल एबीएस दिया जाएगा, सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर कॉस्ट कटिंग की जाएगी तो आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा और डुअल डिस्क ब्रेक के साथ ये बाइक आती है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो यहाँ पर ये बाइक जून 2024 में भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताओ कि इन तेरह बाइक्स में से यहाँ पर कौन सी बाइक यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.